भारतिय जन्ता पार्टी ने मेरे एक बहुत व्यक्तिगत करीबी व्यक्ति के माध्यम से मुझे भारतिय जन्ता पार्टी जॉइन करने के लिए अप्रोच किया मुझे ये कहा गया कि या तो मैं भारतिय जन्ता पार्टी जॉइन कर लूँ अपना पुलिटिकल करियर बढ़ा लूँ और अगर भारतिय जन्ता पार्टी नहीं जॉइन करी तो आने वाले एक महीने में एडी द्वारा मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा भारतिय जन्ता पार्टी ने अपना मन बना लिया है कि आम आदमी पार्टी को और उसके सभी नेताओं को अब वो कुचलना चाहते हैं खतम करना चाहते हैं वो मुझे गिरफ्तार करेंगे, वो सौरभ भार्दवाज को गिरफ्तार करेंगे, वो दुर्गेश पाठक को गिरफ्तार करेंगे और वो राघव चड़ा को गिरफ्तार करेंगे मेरे सने रागवचड़ा दुर्गेश पाठक तेसौरुपा अर्दवाज नूवी गिर्फतार करंदी त्यारी किती जा रही है। कि भारतिय जनता पार्टी ने मेरे एक बहुत व्यक्तिगत करीबी व्यक्ति के माध्यम से मुझे भारतिय जनता पार्टी जॉइन करने के लिए अप्रोच किया। मुझे ये कहा गया कि या तो मैं भारतिय जनता पार्टी जॉइन कर लूँ अपना पुलिटिकल करियर बढ़ा लूँ और अगर भारतिय जनता पार्टी नहीं जॉइन करी तो आने वाले एक महीने में इडी द्वारा मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। पहले उन्होंने आम आदमी पार्टी के सारे शीश नेत्रित्व को अरेस्ट करके जेल में डाल दिया। पहले सतेंद्र जैन जी की गिरफतारी हुई फिर मनीश सिसोदिया जी की गिरफतारी हुई फिर संजय सिंग जी की गिरफतारी हुई और अब दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल जी को भी गिरफतार कर लिया गया है अब भारतिय जनता पार्टी का ये इरादा है कि आने वाले दो महीने में लोकसभा चुनाव से पहले वो आम आदमी पार्टी के चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरब भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे और वो राघव चड़ा को गिरफतार करेंगे भारतिय जंता पार्टी ने ये उम्मीद करी थी कि अर्विंद केजरिवार जी की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी बिखर जाएगी, आम आदमी पार्टी टूट जाएगी, आम आदमी पार्टी का मुराल डाउन हो जाएगा क्योंकि आम आदमी पार्टी का अब सारी senior leadership जेल में हैं हिरासत में हैं लेकिन संडे की राम लीला मैदान की rally के बाद जहां पे दिल्ली भर और देश भर से लाखों लोग आएं पिछले 10 दिन से आम आदमी पार्टी के सडक पर चल रहे संगर्श के बाद अब भातिय जनता प कि आम आदमी पार्टी के टॉप चार leaders को गिरफतार करना काफी नहीं था अब आने वाले समय में अगले बड़े चार नेताओं को जेल में डाला जाएगा मुझे जेल में डाला जाएगा सौरभ भादवाज को जेल में डाला जाएगा दुरगेश पाठक को जेल में डाला जाएगा मुझे ये बताया गया कि आने वाले कुछी दिनों में मेरे पर्सनल रेजिदेंस पे एडी की रेड होगी ना सिर्फ मेरे घर में एडी की रेड होगी मेरे रिष्टेदारों मेरे परिवारवालों के घर में रेड होगी उसके बाद हम सब लोगों को समंस भेजे जा मैं आज इस मंच के माध्यम से आप सभी के चैनल्स के माध्यम से भारतिय जंता पार्टी को ये बताना चाहती हूं कि हम आपकी धंकियों से डरने वाले नहीं हैं हम अर्विंद केजरीवाल के सिपाही हैं हम भगत सिंग के चेले हैं जब तक आम आदमी पार्टी के हर नेता हर विधायक हर कार्यकरता में आखरी सांस तक बची है तो हम अर्विंद केजरीवाल जी के नित्रित्व में इस देश को बचाने के लिए इस देश के सम्विधान को बचाने के लिए इस देश के लोगों को एक बहतर जिंदगी देने के लिए काम करते रहेंगे आप चाहे एक एक आदमी को उठा के जेल में डाल दो आप चाहे एक एक विधायक को उठा के जेल में डाल दो आप चाहे एक एक कारेकरता को उठा के जेल में डालो आप हर व्यक्ति जिसको आप जेल में डालोगे उसकी जगा दसों और लोग अर्विंद केजरीवाल जी की इस लड़ाई को लड़ने के लिए सामने आएंगे और आपको हरा के रहें दस्दी किस तो पहला दिली दे मुखमंतरी अर्विंद केजरीवाल सने कई लीडर जेल देविच ने नियाय के हरासा देविच चाल रहें ने लगातार उना दियां पेशियां हो रहें ने सुनमाईयां हो रहें पर राहत मिल दी दिखाई नहीं दे रही ते होन मंतरी आतशी ने वी वड़ा खुलासा कर देता है होन देखना होएगा कि इस दावे देविच किनाक सच है होड़गी हर पहलो ती रोस चर्चे खुलांगे अंदरूनी राद बनांगे बलांदवाद खेड सिख्या सहत खेटी दी बात पामांगे हर पिंड हर शेर जावाँ अब दी फाइव चैनल हिंदी भी होगा सार दी फाइव चैनल पंजापी अपनी तर्पी अपने लोक साशेकाल जी मेहा कुलराज जुन्दावा ते तुसी वेकरियों डी फाइव चैनल पंजाबी जोगा लॉंच हो चुका है होन कैने डाविच